नमस्कार दोस्तों, nk monitor channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। chanakya niti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। chanakya niti को पूरी तरह और बेहतर ढंग से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, जो भी व्यक्ति इन तीन कामों में शर्म करता है वो जीवन में कभी भी करोड़पति नहीं बनता। यदि आपको भी अपने जीवन में सफल होना है तो इन तीन कामों में आपको कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए। कौन से हैं वो तीन काम, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, आचार्य chanakya ने जीवन से संबंधित हर पहलू तथा नीतियों का बहुत ही बेहतर तरीके से उल्लेख किया है। आचार्य chanakya की नीतियां प्राचीन समय में जितनी कारगर थीं उतनी ही आज भी हैं, जिन पर अमल करके व्यक्ति अपने जीवन को खुशहाल बना सकता है। दोस्तों, एक सामान्य सी बात है, हर व्यक्ति के जीवन में सफलता और असफलता का दौर चलता रहता है, लेकिन अगर आप आचार्य chanakya द्वारा बताए गए मंत्र तथा उनकी नीतियों का पालन करने या अपने आप में इन गुणों को पैदा करेंगे तो आप अपनी असफलता को सफलता में जरूर बदल सकते हैं। दोस्तों, आचार्य chanakya ने अपनी बेहद लोकप्रिय पुस्तक chanakya niti में बहुत सी ऐसी बातें बताई हैं जिनका अगर सही से नियम पूर्वक पालन किया जाए तो कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में कभी असफलता का मुंह नहीं देखेगा। ऐसे ही कई कार्य उन्होंने इस तरह से बताए हैं जिन्हें करने में इंसान हिचकिचाता है, लेकिन चाहे स्त्री हो या पुरुष, जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ काम को बेरोक टोक और बेशर्मी से कर लेना चाहिए। आज हम आपको कुछ ऐसी नीतियों के बारे में बताएंगे जिनमें अगर इंसान बेशर्म हो जाए तो उसे सफल होने से कोई रोक नहीं सकता। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आचार्य chanakya द्वारा बताए गए उन्हीं तीन कामों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, उधार मांगते समय। दोस्तों, आपको बता दें, उधार किसी भी व्यक्ति के जीवन में एक बहुत बड़े ग्रहण की तरह होता है, क्योंकि एक बार उधार लेने के बाद यदि आप उसे चुकाने में सक्षम नहीं होते हैं तो यह आपके लिए बड़ी समस्या बन जाता है। लेकिन जैसा कि chanakya niti में बताया गया है, यदि आपको धन की बेहद आवश्यकता हो तो ऐसी स्थिति में आप किसी से उधार मांगने में बिल्कुल भी शर्म ना करें। मगर यहाँ पर इसके साथ ही आचार्य chanakya ने यह भी बताया है कि जिस तरह से आप अपनी ज़रूरत के वक्त उधार मांगते हैं, उसी तरह आपका बुरा वक्त जैसे ही खत्म होता है आपको वो पैसा भी लौटा देना चाहिए। आपको बता दें, जीवन में बहुत सारी परेशानियां आती रहती हैं और आमतौर पर ज़्यादातर समस्याओं का हल केवल धन ही होता है। इसलिए ये बताया गया है, यदि आप व्यापार करते हैं तो आप कभी भी धन मांगने में शर्म ना करें, अन्यथा आप अपने जीवन में कभी भी तरक्की नहीं कर पाएंगे। नंबर दो, शिक्षा प्राप्त करते समय। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, जिस व्यक्ति ने अपने जीवन में शिक्षा प्राप्त नहीं की या शर्म लिहाज दिखाया तो वो हमेशा पीछे ही रहता है। आचार्य chanakya के अनुसार ज्ञान प्राप्त करने में कभी भी किसी भी व्यक्ति को शर्म नहीं करनी चाहिए। कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि छात्र या छात्रा झिझक यानी शर्म की वजह से कोई बात ना समझ में आते हुए भी वो कभी नहीं पूछते, क्योंकि उन्हें लगता है कि ऐसा करने से उनकी बेइज्जती हो जाएगी। आपको बता दें, जो इंसान शिक्षा प्राप्त करने में शर्माता है वो अपने जीवन में कभी कोई अच्छी जगह प्राप्त नहीं कर पाता। इसलिए आचार्य chanakya ने कहा है, ज्ञान प्राप्त करने में कभी भी शर्माना नहीं चाहिए और तत्काल कुछ भी समझ में ना आए तो उसे पूछ लेना चाहिए। नंबर तीन, भोजन करते वक्त। दोस्तों, आचार्य chanakya ने अपनी chanakya niti में ये बताया है कि जो इंसान भोजन करते समय लिहाज करता है या शर्म करता है वो अपने संपूर्ण जीवन काल में कुछ भी बड़ा हासिल नहीं कर पाता। ऐसा बताया जाता है कि इस तरह का व्यवहार रखने वाला इंसान अपने जीवन में ज्यादातर दुख और संकटों में घिरा रहता है। कहा जाता है, जो इंसान खुद के भोजन के लिए इतना झिझकता है वो व्यक्ति अपने साथ जुड़े अन्य लोगों के लिए भला क्या कर सकता है। इसलिए कभी भी खाना खाते वक्त शर्म बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के chanakya niti से संबंधित वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।